Greetings, dear parents and students. Today we'll be reading a very, very lovely chapter from EVS subject in grade 2. Name is Animal Around Us, chapter number 4. पाठ चार पढ़ने वाले हैं ईवीएस की किताब से कक्षा दो के लिए। सबसे पहले पढ़ेंगे new words wild animals chapter का नाम है एनिमल्स अराउंड अस तो एनिमल दो प्रकार के होते हैं wild animal domestic animal wild होते हैं जंगली जानवर। वाइल्ड का मतलब जंगली एनिमल मतलब जानवर। तो जंगली जानवर जो जंगलों में रहते हैं। डोमेस्टिक एनिमल्स का मतलब है पालतू पशु जिनको हम पालते हैं और हमारे घरों के आसपास पाए जाते हैं। गैलोप का मतलब होता है कूद कूद के चलना। हैबिटेट मतलब रहने की जगह जहाँ पे वो रहते हैं। क्रॉल मतलब रेंगना। अब हम पढ़ते हैं chapter. We all live in our homes. हम सब अपने घरों में रहते हैं, जैसे आप और मैं अपने घरों में रहते हैं। But where do animals live? पशु कहाँ रहते हैं? Different animals live in different places. अलग अलग पशु अलग अलग जगहों पर रह पाए जाते हैं। Let us find out about different types of animals and where they live. आओ हम आज जानेंगे अलग अलग प्रकार के पशु कहाँ रहते हैं। Some animals live on the land. Cat, dog, cow and giraffe live on the land. कुछ पशु क्या है, धरती पे रहते हैं, ज़मीन पे, जैसे कि कुत्ता, बिल्ली, गाय। कुछ पशु पानी में रहते हैं, जैसे कि मछली, मेंढक या टर्टल। तो ये उनके एग्जाम्पल हैं। ये पानी में कहाँ रहते हैं? कोई नदी में, कोई तालाब में, कोई झील में, तो कोई समुद्र में रहता है। Some animals live on the trees. कुछ पशु ऐसे भी हैं जो पेड़ों पे रहते हैं, जैसे कि पक्षी या बंदर। तो देखो, एक हमने पढ़ा ऐसे पशु जो धरती पे रहते हैं, लैंड पे, ज़मीन पे चलते हैं। दूसरे जो पानी के आसपास रहते हैं या पानी के अंदर रहते हैं। तीसरे जो पेड़ पौधों पे रहते हैं। इसके बेस पे आपको प्रैक्टिस जोन वन दिया है। इसमें बोला है कि जो पानी में रहते हैं ना, उनकी फ़ोटो देख के डब्ल्यू लिखो। जो धरती पे रहते हैं उनकी फ़ोटो देख के एल लिखो, एल का मतलब लैंड। और जो पेड़ पे रहते हैं उनकी फ़ोटो देख के टी लिखो। तो अब ये पहला फ़ोटो किसका है? टर्टल का है। इसका नाम क्या है? टर्टल। ये कछुए जैसा दिखता है लेकिन ये कछुआ नहीं है। कछुए के ये फिन्स नहीं होते, उसके पैर होते हैं। तो ये पानी में रहता है तो डब्ल्यू लिखेंगे। कुत्ता कहाँ रहता है? धरती पे, तो यहाँ एल लिखेंगे। पक्षी कहाँ रहते हैं? पेड़ों पे, तो यहाँ टी लिखेंगे, tree. L for land, T for tree. गाय कहाँ रहती है? पानी में रहती है या पेड़ पे रहती है या धरती पे? धरती पे, तो यहाँ लिखेंगे L, L for land. Frog कहाँ रहता है? ज़्यादातर पानी में, तो यहाँ लिखेंगे डब्ल्यू, डब्ल्यू फॉर वाटर। अब है आपका पेज थर्टी नाइन पे wild animals. There are many animals which live in the forest और ग्रासलैंड्स। बहुत सारे ऐसे पशु हैं जो आपको अपने आसपास नहीं दिखते, वो कहाँ रहते हैं? जंगलों में। They eat plants और smaller animals in the forest. वो दूसरे या तो पौधों को खाते हैं या जानवरों को खाते हैं। They roam around in the forest in search of food and water. वो जंगल में इधर उधर भटकते रहते हैं पानी और खाना ढूंढने के लिए।
These are called wild animals. इन जानवरों को हम क्या कहते हैं? जंगली जानवर। Examples of wild animals are, क्या एग्जाम्पल है वाइल्ड एनिमल के? Lion, tiger, leopard, elephant, zebra, bear, wolf, giraffe and many others. ये सारे वो जानवर हैं जो आपको आपके घर के आसपास नहीं दिखाई देंगे, ये आपको जंगलों में दिखाई देंगे या जू के अंदर दिखाई देंगे। तो आइए एक एक करके उनके बारे में पढ़ते हैं। Lion is the king of jungle. Lion को जंगल का राजा कहा जाता है, ये आपको याद करना है। कौन से पशु को जंगल का राजा कहते हैं? लायन को। लायन मतलब शेर। A group of lions is called pride. और जो शेरों का एक झुंड होता है उसे हम क्या कहते हैं? प्राइड कहते हैं, P R I D E. तो लायन का मतलब शेर, प्राइड का मतलब शेर का झुंड। Leopard lives in the forests. Leopard क्या होता है? तेंदुआ। तेंदुआ भी जंगल में रहता है। It runs faster than most the animals, और ज़्यादातर सभी पशुओं से तेज भागता है। It can climb on the trees, ये पेड़ों पर चढ़ जाता है और पेड़ों पर सो भी जाता है। It eats both small and big animals, ये छोटे और बड़े दोनों दूसरे पशुओं को खा जाता है। मांसाहारी होता है ये भी, शेर भी मांसाहारी होता है। अगला है tiger. Tiger is a powerful animal and eats other animals like deer and buffalo. Tiger जो है वो भी एक बहुत ही ताकतवर पशु होता है और दूसरे पशुओं को खा जाता है। Tiger mostly hunts alone at night, और ये ज़्यादातर अकेले शिकार पे जाता है। नेक्स्ट है जिराफ। जिराफ क्या होता है? सबसे लंबी गर्दन वाला पशु। Giraffe is an animal with a long neck, सबसे लंबी गर्दन होती है। It lives in the grasslands and eats leaves of trees. ये क्या है? केवल पत्ते खाते हैं। Zebra is striped animal that also lives in open grasslands. Zebra क्या है? ऐसे धारीदार पशु होता है जिसपे सफ़ेद रंग का होता है और उस पर काले रंग की धारियाँ होती है। ज़ेब्रा ईट्स ग्रीन ग्रास, और ये भी क्या खाता है? हरा घास खाता है। It lives near water, और ज़्यादातर पानी के आसपास ही रहते हैं। देखो एक फन फैक्ट आपको बताया है, एक जिराफ के पास चार पेट होते हैं, फोर स्टमक जिराफ के पास। जिराफ कौन है? ये जिसकी सबसे बहुत लंबी गर्दन होती है। Deer has spots on its body and run super fast. Deer क्या है? हिरन। हिरन के सींग होते हैं और इसकी बॉडी पे धब्बे होते हैं और ये बहुत तेज़ दौड़ती हैं। It eats grass, leaves and stems, herbs and fruits. ये भी शाकाहारी होते हैं। ये क्या खाते हैं? दूसरे पेड़ों के टहनियाँ या पत्ते। Bear is a very heavy and powerful animal. भालू बहुत ही भारी होता है और बहुत ताकतवर होता है। It eats fish, plants, insects and small animals. ये क्या खाते हैं? मछली, दूसरे इंसेक्ट्स को, कीड़े मकोड़ों को खाते हैं। It also likes to eat honey, और इन्हें शहद भी बहुत पसंद होता है भालू को। अगला जानवर किसके बारे में पढ़ेंगे हम? सांप। Snakes live in tree holes और बरोज इन द ग्राउंड. सांप कहाँ रहते हैं? या तो पेड़ों के अंदर छेद होते हैं वहाँ रहते हैं, या बरोज का मतलब क्या है? बिल बना के। बरो होता है बिल, धरती में बिल बना के। They crawl on the ground, ये ज़मीन पे रेंग के चलते हैं। क्रॉल का मतलब होता है रेंग के चलना। They mostly eat mice, frogs and insect. ज़्यादातर सांप क्या खाते हैं? चूहा खाते हैं। माइस मतलब चूहे या मेंढक या दूसरे जीव जंतु। Big snakes also eat bigger animals. बड़े सांप जो हैं वो और बड़े पशु भी खाते हैं।
Many snakes have poison to kill their prey. ज़्यादातर सांप अपने जहर का इस्तेमाल करते हैं अपने शिकार को मारने के लिए। Turtle has a shell on its back. अब बारी आई टर्टल की। टर्टल का कछुए की तरह उसके यहाँ पे पीछे क्या होता है, सख्त सरफेस होता है जिसको शेल कहते हैं। It walks very slowly, बहुत धीरे धीरे चलता है। It can live both on land and water, दोनों जगह रह सकता है, धरती पे भी चल सकता है और पानी में भी। And is found near rivers and pond, ज़्यादातर नदी या तालाब के नज़दीक मिलता है। Turtle eats plants and fish, ये प्लांट भी खा लेता है और मछली भी खा लेता है। क्रोकोडाइल यानी मगरमच्छ। Crocodile can live both on land and water, ये पानी पे के अंदर भी रह सकता है और धरती के ऊपर भी। It has very sharp teeth, इसके बहुत तीखे दांत होते हैं। Crocodile eats fish, birds and other bigger animals that come to drink water. जो पानी पीने आता है ये उनका शिकार करके खा जाता है। उसमें मछलियाँ भी आती हैं, पक्षी भी आते हैं और बाकी पशु भी आते हैं। अब एटसेट्रा फैक्ट्स में देखिए, a mother crocodile can hide its young ones in a pouch in the mouth when it wants to protect them from danger. यानी मगरमच्छ में जो माएँ होती हैं वो अपने बच्चों को बचाने के लिए मुंह में छिपा लेती हैं कई बार दूसरे शिकारियों से। अब बारी है एलिफेंट की। एलिफेंट यानी हाथी। Elephant is the largest animal on the land. Elephant जो है धरती पे सबसे बड़ा जानवर है। It lives in the forest and eats leaves. ये जंगल में पाया जाता है और ज़्यादातर हरा हरी पत्तियां खाता है। It has a long trunk, इसकी बहुत लंबी सी सूंड होती है। ट्रंक का मतलब होता है सूंड। एंड ह्यूज ईयर्स, और बहुत बड़े बड़े कान होते हैं। It can smell things from a long distance, और ये बहुत दूरी से ही चीज़ों को सूंघ लेते हैं, इनकी नाक बहुत तेज़ होती है। अब देखिए इंडेंजर्ड एनिमल्स। इंडेंजर्ड का मतलब क्या है, जो खतरे में है, जिनकी आबादी बहुत कम हो गई है। Not all animals are safe on earth, सारे पशु धरती पे सेफ नहीं है। Some animals are becoming less in number, कईयों की ना नंबर कम होते जा रहे हैं, बहुत थोड़े से बच गए हैं वो। These animals are called endangered animals, और ऐसे ही पशु जो बहुत थोड़े बच गए हैं उन्हें क्या कहते हैं हम, इंडेंजर्ड एनिमल्स, यानी जो खतरे में हैं। If we want to prevent these endangered animals from becoming fewer in a number, we have to protect them. अगर हमें इनको ख़त्म होने से बचाना है तो हमें इनकी रक्षा करनी पड़ेगी। If we do not protect them, these animals will soon not be found on earth at all. अगर हमने, इंसान ने इनको नहीं बचाया तो ये धरती पे मिलेंगे भी नहीं, क्योंकि बहुत ही कम बच गए हैं। They will become extinct. Extinct का मतलब होता है गायब हो जाएंगे, विलुप्त हो जाएंगे, ये धरती पे मिलेंगे नहीं। Some examples of endangered animals are, कुछ ऐसे एग्जाम्पल जो खतरे में हैं पशु उनके क्या हैं, लायन मतलब शेर, इंडियन राइनोसोरस, राइनोसोरस मतलब गैंडा, जो भारत में पाया जाता है गैंडा, वो खत्म होने वाला है। Red panda bear, red panda bear ये ऐसा होता है जो आधा पांडा जैसा और आधा भालू जैसा दिखता है।
And the Indian bison. Indian bison मतलब हमारे भारत में पाया जाने वाला जंगली सांड, उसे कहते हैं इंडियन बाइसन। ठीक है, ये सब क्या है, खतरे में है, इनकी आबादी बहुत कम रह गई है। इसके बेसिस पे आपका प्रैक्टिस जोन 2 है, फोटो देख के इनका नाम बताना है। तो ये क्या है, मेंढक है? नहीं, मगरमच्छ है। तो मगरमच्छ को क्या बोलते हैं, क्रोकोडाइल। ये क्या है, लेपर्ड। लेपर्ड मतलब तेंदुआ, L E O P A R D. ये क्या है, इंडियन राइनोसोरस। तो इंडियन राइनोसोरस लिखेंगे इसमें। ये है turtle, T U R T L E. अब यहाँ अनजम्बल करना है, उल्टे पुल्टे लिखे हैं, इनको सही अरेंज करना है। तो ये क्या बनेगा, रेड पांडा बेयर, जो अभी अभी हमने देखा था, ये होता है रेड पांडा बेयर। नेक्स्ट है इंडियन, इंडियन बाइसन, भारत का जंगली सांड, Indian bison, I N D I A N B I S O N. फिर उसके बाद है इंडियन राइनोसोरस, भारत का गेंडा, ये I N D I A N R H I N O C E R O S, rhinoceros. उसके बाद है L I O N, lion मतलब शेर। इसके साथ आपका चैप्टर, अ, जो है ये ऑलमोस्ट ख़त्म होता है। इसके बाद बचता है domestic animals and parental care, ये हम पढ़ेंगे अगली बार। आज के लिए इतना ही। तो आज आपको प्रैक्टिस जोन 1 और 2 कंप्लीट करना है।